ड्राई फ्रूट लड्डू और बीजों से बने लड्डू बहुत ही पौष्टिक और स्वादिष्ट होते हैं। इन्हें बनाना आसान है और यहाँ बिना चीनी के भी बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आप हेल्दी मिठाई चाहते हैं तो ये लड्डू आपके लिए सही है। आइए जानते हैं इन्हें कैसे बनाते हैं। अब एक पैन लेंगे, पैन में एक चम्मच घी डालेंगे, सारे ड्राई फ्रूट और सारे बीजों को डाल के इसे लो फ्लेम में भूनते रहेंगे जब तक ये कलर चेंज नहीं हो जाता है। थोड़ा सा इसमें अरोमा भी आने लगता है। उसके बाद एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। बीज के थोड़ा सा इकट्ठा कर देंगे। जो भी मोटा मोटा पीसेस है ड्राई फ्रूट, उसके कोई भारी चीज़ या कूटने वाला होता है ना, उससे थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। जो बड़ा बड़ा पीसेस है वो थोड़ा सा छोटा छोटा पीस में कन्वर्ट हो जाए। उसके बाद खजूर लेंगे, खजूर के बीज निकाल लेंगे। उसके बाद इसे पेस्ट बना लेंगे एक मिक्सी ग्राइंडर में डाल के। जब ग्राइंडर में पेस्ट बन जाएगा उसके बाद सेम पैन में लो फ्लेम में थोड़ा सा इसे भी भून लेंगे पेस्ट को, ताकि इसमें जो भी नमी है वो ख़त्म हो जाए। और उसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट और जो बीज का मिक्सचर था वो सारे डाल के इसमें मिक्स कर लेंगे। उसके बाद गैस उतार लेंगे, ठंडा कर लेंगे। उसके बाद लड्डू बना लेंगे। बिल्कुल अच्छे से बन जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। एक एक करके सारे लड्डू इसी टाइप से बना लेंगे। तो है ना इजी एंड टेस्टी, एक बार ज़रूर आप घर पे ट्राई करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट करके हमें बताएँ कि आपको कैसा लगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे अगले वीडियो के लिए जुड़े रहें और तब तक के लिए अलविदा।